सेल्फी लेने के चक्कर में समुंदर में डूबा बेटा, पिता ने बचाने के लिए लगाई समुंदर में छलांग दोनो लापता नमस्कार, मैं हुशिवानी दूबे और आप देख रहे हैं Mirror of Truth वसे किला समुंदरी तट किनारे से एक दर्धना घटना की खबर सामने आई है जहां पर समुंदर में डूबने से पिताव पुत्र दोनों लापता है पूरा मामला इस प्रकार है कि वसे पश्चिम के ओमनगर में रहने वाले 42 वर्सिय सेलिंद्र मोरे अपनी मा तथा 14 वर्सिय बेटे दिविंद्र के साथ वसे किला के समुंदरी तट किनारे गए हुए थे दरसल उनके घर पर पूजा थी जिसके बाद वह पूजा के समान को विसरजित करने के लिए वहां गए उसी दरमयान बेटा दिविंद्र समुंदरी तट के किनारे खड़े होकर सेल्पी लेने लगा जिसके चलते उसका संतुलन बिगड़ा और वह पानी में डूबने लगा जिसके बाद पास में मौजूद पिता ने बेटे को बचाने के लिए समुंदर में छलांग लगाई परंतु वह भी डूब गए इस पूरी घटना को वहां पर खड़े एक प्रत्यक्च तरसी ने देखा जिसके बाद उसने ही इस बात की जानकारी नजदी की पुलिस को दी और सूचना मिलते ही पुलिस वह बचाओ करमी दल घटना स्थल पर पहुँचे और पिता तथा बेटे को ढूनने के लिए रस्क्यू उपरेशन चारी कर दिया गया आपको बता दे कि यह घटना बिते दो पहर की है जब पितावा पुत्र दोनों समुंदर में डूबे लेकिन इस घटना के 24 घंटे बीच जाने के बाद भी अब तक पितावा पुत्र का कोई भी पता नहीं चल पाया है फिलाल उनकी तलाश अभी भी जारी है मिरर अफ्रूत से शिवानी दिविकी रिपोर्ट ऐसी ही और खबरे देखने के लिए बने रहे हमारे साथ और सब्सक्राइब करें मिरर अफ्रूत फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेच को फॉलो करना ना भूले वीडियो पसंद आने पर लाइक कमेंट शेर जरूर करें